नमस्कार इस वक्त मौसम को लेकर बड़ी अपडेट है राज़तान में खत्रे के निसान से उपर है बिशलापूर भी डेम भी लवालब हो गई राज़तान में बाड़ से हालात फिर बिगडरे सेना और एंडिया अरप की टीमें ने लगातार लोगों को बचाने में जुटी है लेकिन अभी भी हजारों लोगों को मस्दद का इंतजार है करीब चंबल नदी 26 साल का रिकोर्ड तोरने के करीब पहुंच गई है साथी धोलपूर नदी का लेवल भी बढ़ चुका है कोटा के सुकनी नदी डूबने से एक सक्स की मौत हो गई है बता दे पूरे चेक्तर अधितर इलाके बाड़ का सामना कर रही है वहीं उद्यपू सार हो रही भारी बारिष का असर परदीश के 14 जिलों में सबसे अधिक लिएका उद्यपूर कोटा बरतपुर्जंबा के जिलों में इस्तानिय परशासन के अलावा एंडिया रैप एस्डिया रैप की टीमें ने आर्मी के दो क्लॉम तनात किया और साथी आज के राइजों में जलावाड 12 अबाड परवाईती लाकों हावाई सर्वे की जाएगी 24 गंटे में सबसे ज़्यादा बारिष जलावाड में रिकोर्ड की गई साथी कोटा करोली दोलफूर साइथ के जिलों से दूर दराज तक गाउं का जिला मुख्याले में से संप्रक तूट गया खत्रे के निशान से 12 मेटर तक पहुंच चुका नदी के श्याम तक खत्रे के निशान से 15 मेटर उपर पहुंचने की संभावन जताई जा रही है 1900 चिन में के रिकोर्ड तोड़ने के करीब हैं वर्तमान में पिछले चंबल नदी का जल इस्तायर 142.6 मेटर पहुंच चुका साल उपनी सो चिन में चंबल नदी का जल इस्तायर 145 मेटर पहुंच आता और जिले में बाढ़ आई थी जोलफूर में असी गाउं को लेकर टौंग का गलवा और परताब गड़ का जाकिमत्वी सामील है भारी बारिश के कारण राना परताब सागर बांद एक दिन चार लाग 66,000 क्यूज के पानी छोड़ा गया साथी कोटा विराज के सत्रे गेट एक खोले चाह चुके अब तक पानी की निकासी की जा रही है मौस तो वर्तमान मौसमवाग की मान है मौसमवाग के मताबिक जैसल मेर, बाड मेर, जालोर, परताब गड़ में भारी बारिश हो सकती है साथी गुरुवार को परताब गड़ में बादल चाह रहेंगे 26-27 अगर्ष्ट को राजे में बारिश की संभावना बेद कम लगई जारी है मौसमवाग में आज भी जैसा की जैपूर, बीकाने, जैसल मेर, बाड मेर, जालोर, पाली, शिरोई, परताबगड, उद्यपूर, डूंगरपूर, बांसवड़ा जिले के आसपार चेक्ट्रों में काईं काईं मध्यम से हलकी और साथ जारी रहने की संभावना इस दोरा